चेप्टर फाइव प्रोफित लोस औन डिस्काउंट का यह होट्स कोश्चन है दा मार्क प्राइज ओफ अन आर्टिकल इस थ्री फाइफ जीर जिरो एड रेट अफ डिस्काउंट इस त्व्यल परसेंट एक article है उसका mark price कितना है 3500 रुपीज है और उस पर GST लगा दिया इसी mark price के ओपर GST लगा दिया 12% यह shopkeeper allows a discount of 20% यह GST लगाने के बाद उसने 20% का discount दे दिया और still makes a profit of 10% और discount देने के बाद भी उसको 10% का profit हो गया shopkeeper को find the original cost price original cost price निकालना है हमने और selling price including GST selling price निकालना है जिसमें GST भी हो देखो इस question को कैसे करना है सबसे पहले लिखे देंगे हम mark price हमें given है 3500 और GST है 12% और यह 12% GST इसी के ओपर लगेगा ठीक है mark price के ही ओपर उसने क्या लगा दिया GST लगा दिया तो GST amount कितना होगा 12% of 3500 तो 3500 3500 इंटू 12 by 100 इसका 12% निकालो जब इसका 12% निकाला हमने 0 से 2 0 कट होगी तो आगया 420 रूपीज यह आगया इसका 12% क्या आगया GST लगया इसके उपर इसके उपर GST लगया तो अब कितना price हुआ price of article including GST GST मिला के अब इसका कितना price हुआ article का 3500 प्लस 420 GST लगया था इस पर तो अब कितने की होगी वो चीज article हो गया 3920 रूपीज का वो article हो गया ठीक है GST के बाद अब इस चीज पर उसने क्या दे दिया 20% का discount दे दिया कितना दे दिया discount 20% का discount इस पर 20% का आप लेगो discount कितना 20% discount 20% of 3920 कितना निकलेगा amount discount का 20% of 3920 इसका 20% निकलो 20% का मतलब है 20 by 100 of का मतलब multiply इसकी cutting कर देंगे 0 से 0 cut 0 से 0 cut तो 392 को 2 से multiply करेंगे 784 का discount मिल गया उसको इतने रूपीज पे इतने रूपीज का क्या मिल गया discount मिल गया इतने रूपीज उसका price था और इतना discount मिल गया तो आब कितने की पड़ेगी उसको तो कितने की बेच्ची दुकानदार ने उसको 3920 माइनस 784 माइनस कर देंगे 3136 इतने की चीज उस गाहक ने customer ने दुकानदार से खरिद दिया यानि कि दुकानदार ने इतने की बेच्ची है और इसमें 3136 में GST भी है इस selling price में GST भी है तो selling price including GST क्या हो गया यह हमारा हो गया first answer हो गया selling price including GST 3136 अब यह है selling price यह selling price लिग लिए प्रोफिट आब उसको profit भी चाहिए देखो profit कितना चाहिए था उसको 10% का चाहिए था profit चाहिए था तो 10 में यह SP है 10% का देदो profit और CP हमने निकालना है कि original cost price कितना था जब SP पता हो profit percent पता हो CP निकालना हो CP का formula होता है SP multiply 100 upon 100 plus profit percent अब क्या करेंगे अब रख दो SP कितना है 3136 इंटू और यह इंटू 100 कर देंगे और निचे 100 plus 10 ठीक है 100 plus profit percent कितना था 10 था तो 100 plus 10 कितना हो गया 110 हो गया है अब इसकी cutting कर दो 0 से 0 कट हो गया इसको 10 से multiply करेंगे 3136 0 आजेगा upon 11 इसको 11 से divide करेंगे तो हमारे पास आएगा approximate 2850.90 रुपीज इतने रुपीज और इतने पैसे हमारे पास क्या आगया इसका answer आगया और यह क्या answer है यह क्या निकाल ला है हमने यह निकाल ला हमने ओरिजनल cost price of article CP ठीक है original cost price of article देखो हमने SP दिया हुआ था profit percent दिया हुआ SP हमने निकाल ला था profit percent दिया हुआ था CP निकालना था हो, तो CP का फर्मूला आपको पता है, क्या होता है, SP multiply 100, upon 100 plus profit percent, ये सारी value हमने रख दी, 100 plus profit percent 10 था, 100 plus 10 कितना हो गया, 110, इसकी cutting विगारा करेंगे तो, 2850 rupees, 90 पैसे हमारे पास क्या आगया, answer आगया, original post price ये आगया, ये तो एक answer हो गया, और क्या था, SP including GST, ये दो answer हमारे पास आगये, तो ये हमारा question complete हो गया, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है, तो चैनल को subscribe कर लेना, और वीडियो को अपने सभी दोस्तों के साथ, share कर देना, next वीडियो में विलेंगे, तब तक के लिए, नमस्कार.